करनाटक में एक पारशद की बेटी नेहा की हत्या फयाज ने कर दिया चाकूँ से गोध के उसके बाद सोशल मेडिया में जस्टिस फार नेहा ट्रेंड कर रहा है सवाल यह है चीन में कोई फयाज किसी नेहा की हत्या क्यों नहीं करता सिंगापूर में कोई फयाज किसी नेहा की हत्या क्यों नहीं करता और बाकी तो छोड़िये दुबई जो इस्लामिक कंटी है वहाँ पे कोई फयाज किसी नेहा की हत्या क्यों नहीं करता जापान में फैयाज किसी नेहा की हत्या क्यों नहीं करता ये भारत का ही फैयाज नेहा की हत्या क्यों करता है पिछले पांच साल में एक हजार से ज़्यादा बेटियों की हत्या हो चुकी है इसी तरी के और केवल बेटियों की नहीं एक हजार से ज़्याओं की जहादी हत्या हो चुकी है जब-जब हत्या होती है ट्विटर पे ट्रेंडिंग होती है जस्टिस फार, जस्टिस फार, जस्टिस फार फेस्बूक पे फोटो शेयर होता है वीडियो शेर कर दिया जाता है ये सब कुछ कर दिया जाता है लेकिन समस्या का मूल कारण और समस्या का स्थाई समाधान क्या है ना उसको कोई नेता कहता है ना कोई अभिनेता कहता है ना कोई लिखक कहता है ना बुद्धिजी भी कहता है ना पत्रकार कहता है ना कलमकार कहत कई बार तो ऐसा होता है जब जैसे जहादी हत्या होती टीवी पर डिबेट भी होती है लेकिन ना तो कोई आंकर पूस्ता इस समस्या का मूल कारण क्या है और ना कोई वहाँ पे जो आते हैं पैनलिस्ट वो बताते हैं कि समस्या का स्थाई समाधान क्या है जैसे नेहा के हत्या हुई है, ऐसे राजू के हत्या हुई थी, कृष्णा के हत्या हुई थी, सिवम के हत्या हुई थी, बादल के हत्या हुई थी, निलेज के हत्या हुई थी, लखनव में कमलेस्तिवारी के हत्या हुई थी, गंगाराम के हत्या हुई थी, डाक्टर नारंग क किसी तरीके से हत्या हुई थी चाकूओं से गोद गोद के अभिजीत की भी चाकूओं से गोद गोद के हत्या हुई राम लिंगम के हत्या हुई थी रिंकु शर्मा की हुई थी दृत्यागी की हुई थी चंदन गुपता की हुई थी बंदू प्रकास की हुई थी रचित का गला काट के मार दिया था दिल्ली में कमलेस्तिवारी की हत्या हुई थी लखनव में निकिता राजपूत की हत्या हुई थी राजस्थान में कनहिया लाल के हत्या हुई थी उमेश कोले के हत्या हुई थी अभी ये करनाटक में नेहा की हत्या हुई है फयाज की और जब जब इकठा हो जाएंगे जुलूस भी निकालेंगे उसके बाद पुलिस थाने का घेराव भी करेंगे एफ आई यार भी दर्ज हो जाएगा पूश्टाज भी शुरू हो जाएगी लेकिन कभी यह नहीं सोचते इतनी हत्याएं हो गई आज तक किसी को फांसी हुई क्या कभी हम यह इतने भुलकड हो चुके हैं कि कभी इतना दिमाग भी नहीं लगाते यह कोई पहली हत्या थोड़ी है इतनी हत्याएं हो चुकी हैं हजारों हत्याएं हो चुकी हैं किसी को आज तक फांसी तो हुई नहीं किसी के आज तक सिटिजन से तो खतम हुई नहीं कभी यह भी नहीं सोचते यार यह जो हत्या भारत में हो रही है कभी बंगाल में हो रही है कभी तमिलाडू में हो रही है कभी कन्नाटक में हो रही है कभी यूपी में हो रही कभी बिहार में हो रही कभी मदपदेश में हो रही कभी रास्तान में हो रही है ऐसी हत्या आखिर चीन में क्यों नहीं होती ऐसी जिहादी हत्या सिंगापुर में क्यों नहीं होती ऐसे जिहादी हत्या दुबई में आरब में क्यों नहीं होती ऐसी हत्या आखिर जापान में क्यों नहीं होती कोरिया में क्यों नहीं होती यह भारत में क्यों हो रही है मैं बार-बार कहता हूँ सठे साठ्यम समाचरेत ये सिध्धान्त भारत का है जिन देशों ने सठे साठ्यम समाचरेत सिध्धान्त को अपनाया वहाँ शांती है, सम्रिद्धी है, खुशाली है भगवान शिराम ने बोला था भैबिन होई नप्रीत जिन देशों ने भैबिन होई नप्रीत सिध्धान्त को अपनाया उसके अनुसार कठोर कानून बनाया स्पीडी जस्टिस सिस्कम बनाया वहाँ सांती है, सम्रिद्धी है, खुशाली लेकिन भारत इतनी पुन्य भूमे सारे देवी देवता यहीं जन मिलिये सारे संकराचार यहीं जन मिलिये चारोधाम यहीं पे बारत जियोतिलिंग यहीं पे एक्चावों सक्तिपीठ यहीं पे चौबिस तीर्थंकर भगवान यहीं पे जन मिलिये भगवान बुद्ध की कर्म भूमी यही भारत भगवान राम की कर्म भूमी जन भूमी भारत, भगवान कृष्ण की जन भूमी कर्म भूमी भारत, हनमान जी की जन भूमी कर्म भूमी भारत, और यहां इतना प्राध है, इतना अत्याचार है, इतना भ्रस्टाचार है, और फिर भी जब कोई घटना हो जाएगी, तो दोनों पक्ष तू तू में में करेंगे अपनी अपनी सुभधा के अनुसार जैसे इस समय करनाटक में हुआ है तो सौहवी सी बात एक पक्षवाले सांथ हो गए दूसरे पक्षवाले टूटे हुए इसका जब उल्टी हत्या हो जाएगी तो दूसरा पक्ष एक उग्र हो जाएगा आरोफ प्रत्यारोफ सुरूँ करदेगा एक बा messing हो जाएगा जात कि अो आनुक्त वहाः नहीं है कानून का भै नहीं है और जब जब कोई हत्या होगी तो सब ट्विटर पर उबल जाएंगे जस्टिस फार जस्टिस फार लेकिन कभी यह नहीं कहेंगे पुलिस रिफॉर्म के लिए कभी ट्विटर ट्रेंडिंग नहीं करेंगे जुडिशल रिफॉर्म के लिए ट्विटर ट्रेंडिंग नहीं करे गुस्पैट नियंत्र कानून के लिए ट्रेंडिंग नहीं करेंगे धरमांत्र नियंत्र कानून के लिए ट्रेंडिंग नहीं करेंगे जनसंख्या विस्फोट रोकने के लिए कानून बनाने पर ट्रेंडिंग नहीं करेंगे मदर्शा खतम करके मिसंडरी स्कूल खतम करके भारती एक वन नेशन वन एजुकेशन कोड बनाया जाए उसके लिए ट्विटर पर ट्रेंडिंग नहीं करेंगे जस्टिस विदिन एर लागू किया जाए कि एक घंटे के अंदर एक महिने के अंदर जांच पूरी हो और एक साल के अंदर फैंसला हो इसके लिए ट्विटर पर ट्रेंडिंग नहीं करेंगे अपरादियों की 100% प्रॉपर्टी जब्त किया जाए नागरिकता खतम किया जाए और इनको आजीवन कारावास फांसी दिया जाए ऐसा कठोर कालूं बनना चीए उसके लिए ट्रेंडिंग नहीं करेंगे बस दुरगटना हो जाएगी जो दुरगटना हो जाएगी उसकी फोटो उठाठा के ट्रेंडिंग करते रहेंगे कितनी ट्रेंडिंग कर चुके हैं कमलेस तीवारी की फोटो घुप शेयर किया था हो गई क्या हत्यारों को फांसी हुई उनकी प्रॉपर्टी जब्त हुई उनकी नागरिकता खतम हं क्या यहीं दिल्लिम कितनी हुई डक्टर नारंग की हुई थी उसके बाद दिल्वण Нेगी की हुई थी । दिल्ली दंग कितने लोग मारे गए थे किसी कम का रहाज भाज किसी हत्यारे को फोटुफंसी की प्रॉपर्टी जब्त हुई किसी की war भ तोजार चौबिस यह तो पचास साल भी चुका है पचास साल के लगवग चाली साल हो चुके हैं आज सक तो नहीं हुई 1990 में कस्मीर में इतना बड़ा नरसंघार हुआ था जिलों कस्मीर में पलायन करने के लिए मजबूर किया नरसंघार किया बहन बेटियों के साथ हत्या ब या होती हि रहती है आज तक किसी पत्थर्वाज कि बताओ मा जहांपे कि 100% नागरिक्टा खतम है कि वह नहीं हो सकता क्योंकि भारत में कानून का राज है और ऐसा कानून हमें बनाया नहीं है गुलामी का नाम आज भी चल रहा है गुलामी का निसान आज भी चल रहा है गुलामी की कुरितिया चल रही है गुलामी की कुप्रथाय चल रही है चलो वह बात तो समझ में आती है अरे गुलामी की पुलिस बेवस्था चल रही है गुलामी की प्रसास्निक चल रही है कि डॉक्टर बदलने से कभी बीमारी ठीक नहीं होगी एक बात यह अच्छी तरीके याद रखो बीमारी तब ठीक हो थी जब डॉक्टर दवा बदल देता है क्या क्ष़ों प APPLAUSE opposal साल से में डॉक्टर बदलते जा रहे हैं मुक्ही मंतरी बदल रहे स्भान मंतरी बदल रहें राष्टपत्री बदल रहे Chief Justice of India भी बदल रहे, सब बदल रहे, कानून बदला क्या, हमने पुलिस रिफॉर्म किया, जुडिशल रिफॉर्म किया, एलक्षन रिफॉर्म किया, एजुकेशन रिफॉर्म किया, टैक्स रिफॉर्म किया, हमने पुलिस चार्टर लागू किया, जुडिशल चार्टर ऐध्यक करती है ये भी हो सकता है दसबीस साल के बाद ये बरी भी हो जाया नेहा का कहा त्यारा फह यह भी बड़ी बात नीकितने लोग बरी बी हो चुक है कितने सारे मुकणम लोग बरी बह수 के हुए कि this को बदलना है नारको पॉलीग्राफ ब्रेट मैपिंघ काणून की मांग करिए Justice Within-Year लागू करने की मांग करिए यह जो मदरसा चल रहा है मिसंदी स्कूल चलना इनको बंद करके करने की मांग करिए यह जो शरीयत ऐक्ट और Christian marriage और पर posing marriage गर चलना इसको खतम करके uniform civil code की लागू करने की मांग करेंगे, हवाला के खिलाफ काला धन्स जो निकी फंडिंग होरे उसके खिलाफ कठोर कानून की मांग करेंगे, विदेशों जो इतना बड़ा चंदा आ रहा है, उस चंदे के खिलाफ कठोर कानून की मांग करेंगे, कानून बदलेगा, तब अपराद रुकेगा, झाल झाल